हलो गाई सवेलकॉम बएक टुमाइं चालेंग धिंकोड यंड ूड़ेंट कोड चैलेंज इस एर्ट दा फैन्स तो इस कोशन में क्या करना है basically तुम्हें trees का array दे रखा है ठीक है उसमें क्या है? x और y coordinates दे रखा है i-th i-th tree के ठीक है? और तुम्हें इसका array दे रखा है trees का तो जहाँ जाँ पर tree है उसका x और y coordinate दे रखा है और तुम्हें क्या करनا है? उसमें fence लगानिये such that minimum length की fence हो और उसके अंदर सारे trees cover हो जाए ठीक है तो जैसे इस example में क्या है तो हम यहां से ऐसे fence बना सकते है ठीक है तो इसमें सारे trees cover हो जाएंगे तो अब देखते हम दूसरा example ठीक है तो जैसे यह सारे points है तो अब हम इसमें क्या कर सकते हैं कि हम minimum length की fence बनानी हमको तो हम क्या करेंगे यहां से ऐसे fence बनाएंगे ठीक है सारे trees का और हो जाएंगे अब ऐसे तो fence बनाएंगे नियम ठीक है क्योंकि इसमें क्या minimum length नहीं होगी ये और ये इसकी बजाएं ये लगाओ तो जादा अच्छा है ना क्योंकि ये प्लस ये विल भी greater than this तो हम इसको यहां से fence नहीं लगाएंगे और same reason से यहां पर भी fence नहीं लगाएंगे तो सारे tree भी हम्मारे cover हो जाएंगे ठीक है तो हमको return करके क्या देना है कि हमने कौन-कौन से points पे कौन-कौन से points पे on the fence लगा है ठीक है तो हमको ये सारे points लेटर्न करके देना है ये सारे यह सारे points हमको return करके देने है ठीक है तो कैसे करेंगे इस question को तो देखो इस question में हम क्या करेंगे तीन चीजे follow करेंगे ठीक है पहले यह सारे points हमको दे रखें सारे points दे रखें points का error दे रखा है तो हम क्या करते है sort कर देते है sort किसके according कर देते है यह points आरे दे रहे हैं हमको इसमें यह 2,2 है 1,1 है 2,0 है यह सब है तो इसको हमने sort कर दिया x-coordinate के according ठीक है और अगर x-coordinate same है पहले हम x-coordinate के according sort करेंगे जो चोटा x होगा उसको हम पहले consider करेंगे ठीक है और अगर x-coordinate same है तो जिसका y-coordinate चोटा हुआ उसको लेंगे, ठीक है, तो यह हमने comparator function लिख दिया, sort function लिख दिया, अब हम यह sorted area हो गया हमारा, ठीक है, तो 1,1 आ गया, फिर यह x coordinate जिसका छोटा था वो पहले आए, तो 1, 2, 2, 3, 4, और फिर इसमें इन दिनों में y coordinates, इन दिनों में y coordinates same है, तो 0, 2, 4, ठीक है, तो यह आगया हमारा sorted area, तो हमने सबसे पहले, सबसे पहले क्या किया, sort कर दिया area को, points area को, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ से sorted है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, पहले हम इस point को consider करेंगे, फिर हम इस point को consider करेंगे, फिर हम इस point को consider करेंगे, फिर हम इस point को consider कर क्या चाहते हैं ? हम यहां से कवर करेंगे क्या चाहिए हैं कि आपड़ा चाहिогी में सबताइब और यह जो भिचवाले रहसए उसके लिए हम क्या करेंगे? यह जानते हैं कि हमं को कुछ पवंक MidnightIR अन्ज लेने पड़ेंगे हमारे answer में answer में points चीहे और कुछ points हमको discard करने पड़ेंगे ये points हम लेंगे और ये points हम discard करेंगे तो हमको कैसे पता पड़ेगा कि हमको कौन सा point discard करना है ठीक है तो उसके लिए हम क्या करेंगे तो हमको कैसे पता पड़ेगा कि हमको कौन सा point discard करना है तो हम क्या करेंगे, जैसे हमारे ये पहले के 3 points आए, तो हमने क्या करा, ये पहले के 3 points को हमने ले लिया, P, Q और R, ये पहले के 3 points है, x coordinate के according sorted था ये, ठीक है तो ये इसका x-coordinate छोटा होगा पी से बढ़ा होगा x-coordinate इसका और इसका q से बढ़ा होगा x-coordinate तो ये पहले के तीन पॉइंट्स है तो आप क्या होगा ये pq-vector हम लेंगे अगर positive है तो हम इस q को लेंगे ठीक है इस case में क्या है pq-vector x qr-vector क्या positive है कैसे ये ये हो गया pq-vector ठीक है और ये हो गया qr-vector तो तुम क्या करोगे यहां पर अपनी fingers को extend करोगे और यहां से यहां ऐसे close करोगे तो ये तुम्हारी तरफ आएगा इसका तो वेक्टर होगा ठीक है तो इसका मतलब है ये positive है तो इसका ये positive है तो हम q consider करेंगे q को consider करेंगे और अगर ये negative है ये क्या है pq-vector है क्योंकि हम क्या चाते है close करना चाते है ठीक है तो अब ये उपर आला आएगा ये q होगा अगर और ये p और ये q ये q ये r यह भी X coordinate के according sorted है, तो इसमें PQ Vector ही हो गया, और QR Vector ही हो गया, PQ Vector और यह QR Vector, तो यह यहां से तुम्हारी fingers extend होगी और इस तरफ जाएंगी, तो यह जाएगा away from you, ठीक है, PQ Vector और PQ Vector से QR Vector जाओगे, तो यह जाएगा away from you, और यहां पर क्या है, तुम्हारे पाफ आएगा, तो यह away from you जाएगा, तो यह अगर negative है, तो हम इसको consider नहीं करेंगे, will not consider this Q, ठीक है, अब यह चीज़ हम check कैसे करेंगे, code में, तो अभी देखते हैं हमारा, अभी एक चीज़ समझना है, जब अगर यह PQ Vector cross QR Vector negative है, तो हम इस Q को consider नहीं करेंगे, हम और अगर यह positive है, तो हम इस Q को consider करेंगे, तो यह check कैसे करेंगे हम, तो यह जैसे तीन points है, ठीक है, PQR, यह तीन points है, P, Q और R, तो इसका vector positive कब होगा, PQ Vector cross QR Vector का positive कब होगा, जब हमारी यह slope, यह slope, जो की है हमारी, RY, ठीक है, RY minus QY upon RX minus QX, यह बड़ी होगी हमारी slope, इस से, QY minus PY upon QX minus PX, ठीक है, यह अगर बड़ा होगा, तो हमारी, तो इसका मतलब क्या है, कि QX क्या है, QX क्या है हमारा, Q of 0 minus P of 0, into R of 1 minus, यह Y को Y हमारा 1 है, ठीक है, क्योंकि यह X, Y है ना, तो यह 0 और यह 1 है, vector में, ठीक है, vector में हम इसको से स्टोर करा है, तो यह हो गया, Q1, यह हमारा, minus Q of 1 minus P of 1 into R of 0 minus Q of 0, यह अगर बड़ा होगा, greater than 0 होगा, तो इसका मतलब हमारा क्या है, PQ vector cross QR vector, positive है, ठीक है, तो हम ऐसे चेक कर लेंगे है, कोई भी 3 points को लेके, P, Q और R को लेके, कि उनका cross vector, cross product positive है की negative है, अगर positive है, तो हम उस Q को consider करेंगे, अगर negative है, तो हम उस Q को discard कर देंगे, ठीक है, अब करेंगे कैसे वो चीट, तो अब देखते हम, step 3, ठीक है, तो अब यहां से important चीट काम आईगी है, हमारे, ठीक है, तो हमने क्या करा, जैसे यह हमारे points दे रखें, तो यह x coordinate के according sorted है, ठीक है, तो यह पहला point होगा, यह हमारा P होगा, यह हमारा Q होगा, और यह हमारा R होगा, यह पहले के 3 points है, तो हम क्या करेंगे, हमने इस starting point से चालू करा हमारा R, है हमारा code ठीक है यह starting point है और यहाँ से हम क्या करेंगे consider last three points तो जब भी जो भी हमारे last three points है तो अभी अभी last three points कौन से PQR तो हम check करेंगे क्या PQ vector cross QR vector positive है यह 18 आंप्ट ही हमारे तो मतलब क्या को डिसकांट कर दो डिसकाडल कर कर देते हैं तो हम क्या करेंगे को डिसकांट कर देंगे के तो हम code में देखते हैं इसको करेंगे कैसे discard तो जब तक हमारा यह जो है यह answer vector क्या है हमारा answer vector क्या है हमारा answer vector है जो हम points को ले रहे हैं consider कर रहे हैं points को consider कर रहे हैं वो हमारा answer vector में हम दालते जाएंगे तो जब तक इसका size दो नहीं ज़ादा तब तक तो इस loop में आओ मत ठीक है बस push ही करते जाओ तो पहले हम क्या करेंगे पहले हम P को push करेंगे फिर Q को push करेंगे ठीक है इस Q को push करा फिर हम जब इसका size 2 हो गया इसका size 2 हो गया ठीक है इसका size 2 हो गया तो P और Q और R इसका हम क्या चेक करेंगे वोई प्रोडक्ट क्या यह पॉजिटिव है ठीक है पॉजिटिव है तो कंसलर करो Q को और नेगेटिव है तो क्या करो Q को डिसकार्ट कर दो अभी हमने इस अज्ञेस इसास संसे पॉजटिव है तो को और के साथ कियो पॉजिट कर दो क्यों किया पढ़ फॉज़ कर दिया इसे ठीक है अब अब Г्ज्वेक्टर नें क्या पड़ा है सिर्फ P पड़ा हो एं ठीक है अब हम इस-स वाइल propose से लिकल नेएंगे क्योंकि इसका साइस्व कित पढ़ वाय slowsम फ्रेंगे अब नया प्रक्ला प्रक्राइब को से था है कुईू और यह हो गया point of i और यह हो गया q और ap तो अब वापस क्या check करेंगे pq vector pq vector cross qr vector क्या हमारा positive है तो क्या है इस case में pq vector cross qr vector क्या है positive है तो positive है तो मतलब इसको discard नहीं करना है इसको लेना है हमको तो हम इसको ले लेंगे तो इसका मतलब क्या हम इसको ले रहे है और हम यहाँ पे इस r पे आ गए तो अब हमारे अब हमारे अब हम इसको क्या push कर देंगे तो हमारा ये ये और ये हमारे answer vector में पड़े दें p q और r ठीक है यह answer vector में हो जाएंगे हम अब हम इस point पाएंगे इस point पाएंगे तो अब क्या होगा अब हम जब इस point पाएंगे तो हमारा ये तीन points पड़े वे तो अब हमारा हम तो सिभ लास तीन के point देखेंगे ठीक है तो हमारा last तीन point कौन कौन से हो गए ये हो गया ये हो गया ठीक है तो यहाँ से हम क्या यह answer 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 वाले में कौन-कौन से point पड़े वे थे यह point पड़ावा था यह point पड़ावा था और यह point पड़ावा था ठीक है तो P और Q से confused नहीं हो इसलिए बोल रहा हूँ अब हम इस point पे हैं तो यह हो गया हमारा R point of I और हमारे P और Q क्या होगा यह हो गया P यह उगया Q ठीक है यह होौगा लगा P यह हो गया Q तो अब हम आपीस से चेक करेंगे रहा př çık Val इस Q को भी कंसलिव करो इस Q को भी इस Q को भी अब R मत लिगा लो तो हमने इसमें क्या पुश कर दिया इसमें हमारे 4 पुश हो गए 4 पॉइंट्स पुश हो गए answer वेक्टर में ठीक है अब हम किस पॉइंट पाएंगे अब हम इस पॉइंट पाएंगे तो हमारे कौन कौन से पॉइंट्स पड़े वे ये पॉइंट पड़ावा है ये पॉइंट पड़ावा है ये पॉइंट पड़ावा है और हम इस पॉइंट पे है तो ये कौन सा हो गया ये पॉइंट अफ आई हो गया तो पॉइंट अफ आई अब यह current i के लिए तो अब यह क्या हो गया पी हो गया यह क्या हो गया यह क्या हो गया यह क्या हो गया तो हम चेक करेंगे क्या pq vector cross qr vector positive है तो यह क्या है negative है इस बार इसका मतलब क्या है कि discard कर दो इस q को इस q को हमने क्या कर दिया डिसकार्ट कर दिया ठीक है इस Q को हमने कर दिया डिसकार्ट तो यह चला गया अब हमारे अब हमारे इसमें कौन भी वाइल लूप खतम नहीं हुए क्योंकि इसको डिसकार्ट कर दिया तो इसका मतलब क्या है यह व्यक्टर गया अब हम कौन सा चेक करेंगे अब हम चेक करेंगे यह यह हमारा नया आर है तो क्या PQ vector जो की ऐसा cross QR vector positive है तो यह भी negative आरहा है तो इसका मतलब क्या है कि इस Q को भी discard कर दो तो Q को भी हमने discard कर दिया तो अब यह Q भी गया यह Q भी गया ठीक है अब हम अब हम वापिस से चेक करेंगे अब हमारा P क्या बन गया यह बन गया, Q बन गया, यह और हमारा R अभी भी यह है तो क्या PQ vector cross QR vector positive है तो यह होगा हमारा PQ vector यह होगा P, यह Q, यह R तो यह अभी भी negative है तो अब इसको भी discard कर दो तो यह while loop अभी तक हमारा चल रहा है इस I पे इस I पे अभी भी हम इसी I पे हैं और while loop हमारा चल रहा है अभी भी तो हमने इसको भी discard कर दिया इसको भी discard कर दिया यह भी गया हमारा answer vector में अभी हमारा सिफ P पड़ा हुआ है यह X1 पड़ा हुआ है और यह हो गया हमारा इसका मतलब क्या है हमने सारे points को discard कर दिया और यह vector बन गया है बस ठीक है यह point गया यह point गया यह point गया और हम आगे इस पे हमारा answer vector अभी हम बस इसको consider कर रहे है अब इसको क्या है अभी इसका size किता हो गया 1 हो गया तो इसको तो push कर नहीं है तो यह point हमारा push हो जाएगा तो यह push कर दिया हमने ठीक है अब हम किस point गये नए R गये जो किये यह तो हम अब हमारे P और Q क्या बिंद देंगे अब हम चेक करेंगे P Q vector cross QR vector positive है हाँ है तो इसका मतलब यह हम point को consider करेंगे तो हमने इस Q को हम consider करेंगे इस Q को हम consider करेंगे तो हम इसको push कर देंगे फिर तो यह हम push कर देंगे इस point को जो की x3 बोल देते हैं इसको तो x3 को हमने push कर दिया अब क्या हुआ इसमें अब ऐसे करने से हमारा हमने क्या करा सारे points consider कर लिए और हम ऐसे जा रहे हैं ठीक है तो अभी तुम बोलोगे answer यह तो ही नहीं x1, x2, x3 थो ही नहीं यह एक पॉइंट तीन पॉइंट थो ही नहीं answer यह point यह point और यह point answer नहीं है अभी तो यह तो हमने छोड़ी दिये बीच में तो इसको consider करने के लिए क्या करेंगे अब हम ठीक है अभी हमारा क्या बन गया यह ऐसा बन गया यह ठीक है तो अब हमको क्या करना है हमको यह same चीज़ पीछे से भी करनी है अभी continue करना है हमको अभी हमारा y look कहां तक था यहां तक था i0 से लेकर m तक यह x3 ठीक है तो अब हमारे answer में कितने 3 point आ गए अभी हम पीछे से चलाएंगे अभी हम continue करेंगे इस loop को ठीक है इस loop को अभी हमने यहां से elements नहीं है अब हम यहां से continue करेंगे अब यहां से पूरे लेते जाएंगे ठीक है तो यह कैसे करेंगे अब देखो अभी हमारा answer vector में कौन से पढ़ेंगे यह 3 point पढ़ेंगे यह होगा x1 यह होगा x2 यह होगा x3 x1 x2 x3 ठीक है अब हम यहां से चालू करते हैं क्योंकि यह दो तो यह दुन दो ले चुके हैं अब यहां से loop चालू करेंगे वापस ठीक है तो इस r का है यह r बनगे अब नया और p और q का बनगे यह बनगे तो यह कह है q है यह कह है r है तो वापस हम चेक करेंगे क्या p q vector q r vector हमारा positive है तो p q vector क्या है हमारा यह हमारा p है x2 हमारा p बन जाएगा और x ठीक हमारा q बन जाएगा और हमारा r यह है तो p q vector p q vector यह हो जाएगा तो p q vector यह हो जाएगा और qr vector भी हो जाएगा ये qr vector तो ये क्या positive है तो ये हो गया pq vector और ये हो गया qr vector तो ये positive है इसका मतलब क्या है हम इस q को रखेंगे इस q को रखेंगे तो इसका मतलब हम यहां से ये line इसका मतलब क्या है हम इस q को consider करेंगे अब हम क्या करेंगे अब इस R को push कर देंगे हम हमारे answer vector में तो ये क्या हो जाएगा ये जो है हमारा x4 push हो जाएगा ये बन जाएगा x4 और हम नए R पहेंगे नए R को ने ये है हम पीछे से चालू कर रहे हैं तो पीछे से भी ये sorted x अगला point ये होगा तो अब हमारा ये बन गया ठीक है अब हम नए R पहेंगे ये point of I है तो अब हमारा P और Q क्या है P ये है Q ये है और R हमारा ये है तो अब हम P क्या है हमारा ये Q क्या है ये और R ये है तो अब P Q vector क्या है P Q vector इस direction हो है पीक्यु वेक्टर क्लास्ट तो इसका मतलब ये क्यों गी कंसेडर होगा तो आप इसके आगे हम क्या कर देंगे पुश कर देंगे तो यह हमारा एक्स फाइब पुश हो जाएगा इसमें है ते के और यह हमारा रैक्टर बन जाएगा ऐसे अब हम किस पर जा कि इस बाइगे तो यह पॉइंट हमारा यह बन जाएगा मेगा क्यू और यह बन जाएंगा आर दो यह बन गया ऑप हमारा और हमारा Q vector, cross Q R vector, positive है नहीं, negative है यह, तो इसका मतलब कहा है, यह negative है, तो इसका मतलब कहा है, इस Q को हमको discard करना है, इस Q को हम discard कर देंगे, ठीक है, इस Q को हमने discard कर दिया, यह हमारा R है, और हमारा, यह क्यों discard हो गया, तो अब हम, हमारा R क्या है, यह ही है, अभी हम, हमारा P क्या है, P Q R, अभी हमारा वाइल लूप एंड नहीं हुआ है, तो हम चेक करेंगे, कि क्या हमारा P Q R, यह R है, तो P Q Vector, Cross, P R Vector, क्या positive है, तो यह हो गया P Q Vector, Cross Q R Vector, positive है, तो इस Q को हम consider करेंगे, तो हम वाइल लूप से break कर जाएंगे अब, क्योंकि यह आ गया positive, अब हम इसको push कर देंगे, इस X5, यह X5 बन गया हमारा, और हमने इसको push कर दिया, अब हम जाएंगे इस वाले पर, ठीक है, तो इस वाले पर जाएंगे, तो यह हमारा बन जाएगा P Q, यह मन गया P, यह मन गया Q, तो P Q Vector, Cross, Q R Vector, P Q Vector, Cross, Q R Vector क्या है, नेगेटिव है, तो नेगेटिव है तो इसका मतलब क्या है, हमको इस Q को छोड़ना पड़ेगा, इस Q को हम छोड़ देंगे, तो इस Q को हमने छोड़ दिया, ठीक है, अब हमारा P Q क्या बन जाएगा, यह यह, अब यह हो गया हमारा P, यह हो गया Q, और यह हो गया R, तो क्या P Q Vector, Cross, P R Vector, पॉजिटिव है, हाँ है, तो अब हम क्या करेंगे, इस वाले R को पुश कर देंगे, यह मैं X5 जो है, वो पुश हो जाएगा, अब हम किस पाएंगे, इस वाले Point पाएंगे, ठीक है, आईए, जीरो तर जाना है न, इस Point पे भी आएंगे वापिस, तो अब हम चेक करेंगे किया हमारा ये, ये क्योंने R है, और ये क्योंने Q है, और ये क्योंने P है, तो P Q Vector Cross, P Q Vector Cross, P Y Vector Positive है, तो अब हम इसको पुश कर देंगे, इसको पुश कर दिया हमने X6 को, बट X6 तो पहली पुश हो जो हो रखा है X1 में, ठीक है, तो इसको हम वापिस पॉप भी कर देंगे, तो ये पॉप हो जाएगा, ठीक है, और हमारा ऐसे complete हो जाएगा answer, कि अब हमारा answer में कौ X3, X4, X5, जो जो पॉइंट्स हमारे consider करने चाहिए थे, वो हमने ले लिए, ठीक है, तो अब इसका code समझ में आई गया होगा, अब इसका पूरा एक बार का code देख लेते हैं, तो हमने क्या करा, हमने ये एक comparator function बना लिया, और ये orientation चेक करने के लिए, कि P Q Vector क्रॉस QR Vector Positive के लिए की negative है, हमने sort कर दिया comparative के according, हमने फिर, ये वाइल लूप में गया, ये कब चेक कर रहे हैं, आई 0 से लेकर n तक जा रहे हैं, और जहां जहांपे हमारा, हमारा, P Q Vector क्रॉस QR Vector हमारा negative होगा, हम आपे Q को discard करते जाएंगे, ये वाइल लूप है हमारा, ठीक है, और आपर सेम चीज़ हम पीछे से भी continue करेंगे, ठीक है, और ये answer पॉप बैक कर देंगे एक बार, क्योंकि हमने last element को वापे से दाल दिया, और हम return कर देंगे answer, ठीक है, so that's it for this question, hope you like it, please subscribe to the channel, ठीक है, तो time complexity किते होगी इस question की, time complexity, time complexity होगी, O of n square, क्योंकि ये while loop भी लगा रखा है हमने, और ये जब तक elements को discard करता जाएगा, तब तक हम उस q को discard करता जाएगे, तो ये पूरा for loop जो है, n square में जाएगा, ठीक है, तो इसके लिए time complexity होगी, solution की n square, so that's it for this question, hope you like it, please subscribe to the channel, so please subscribe कर देना, like कर देना, Thank you.